जी हाँ, आपने थंबनेल पर बिल्कुल सही पढ़ा कि ZERO रुपए के अंदर आप अपना Business को कैसे शुरू करें और एक कॉर्पोरेट कंपनी तक कैसे पहुंचे। नमस्कार दोस्तों, मैं Vishal Singh Gurukul training and consultancy से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज बहुत सारे लोग हैं जो जिंदगी के अंदर Business करना चाहते हैं, लेकिन जब Business की बारी आती है या Business के बारे में बात करता हूं तो लोगों के दिमाग में बहुत बड़ा पैसा आता है, बहुत बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर आता है और बहुत बड़ी टीम आती है। बिल्कुल नहीं, इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके Business को बड़ा करना है तो, आपके Business को एक कॉर्पोरेट तक पहुंचाना है तो आपको इन सारी चीज़ों की अभी ज़रूरत नहीं है। आपको ढूंढना पड़ेगा एक चीज़ जो आपको याद रखनी, और वो है आपकी खुद की यू एस पी। जी हाँ, आपको अपनी खुद की यू एस पी ढूंढनी पड़ेगी। यू एस पी का मतलब होता है यूनिक सेलिंग पॉइंट, मतलब कि आपके अंदर ऐसी कौन सी खासियत है कि जिसका यूज करके आप लोगों को अपनी सर्विस या अपनी कोई भी प्रोडक्ट बेच सकते हैं। और दुनिया के अंदर खास ध्यान रखना, आज के टाइम पे हर एक इंसान में कोई ना कोई ऐसी खासियत है, लेकिन कई बार हम उस खासियत को या तो पहचान नहीं पाते हैं या तो हम उस खासियत का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं, इसीलिए हम जीवन में एवरेज बनकर रह जाते हैं। और मैं चाहता हूं कि आप एवरेज बनकर ना रहें, आप अपनी उस खासियत को पहचानिए और आप भी अपनी इस दुनिया के अंदर एक अलग पहचान बनाइए, और मैं आपको इसमें मदद करूंगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि मैं आज आपको ऐसी कुछ चीजें आपकी बताने वाला हूं जिससे आप अपना Business शुरू कर सकते हैं। यह युग विशेषज्ञ का है। जी हाँ, ये युग विशेषज्ञों का है, और अगर आप भी किसी ना किसी फील्ड में एक्सपर्ट हैं तो आप अपनी जिंदगी के अंदर बहुत बड़ा मुकाम हासिल कर सकते हैं। जरा अपने आप से पूछिए कि ऐसी कौन सी खासियत मेरे अंदर है जो मैं बहुत बेहतरीन तरीके से कर सकता हूं। क्या आप डांस सिखा सकते हैं? क्या आप कोचिंग कर सकते हैं? क्या आप बिजनेस कंसल्टिंग कर सकते हैं? क्या अच्छा गाना गा सकते हैं? क्या सोशल मीडिया का यूज बहुत अच्छे से कर सकते हैं? क्या डिजाइनिंग कर सकते हैं? पेंटिंग कर सकते हैं? राइटिंग कर सकते हैं? इसमें से कौन सी ऐसी खासियत है? क्या आप गार्डनिंग कर सकते हैं? क्या आप अपने किसी भी तरीके का टैलेंट का यूज करके दूसरे को सर्विस दे सकते हैं? अगर आप ध्यान से अगर देखेंगे तो आपके अंदर कोई ना कोई खासियत जरूर निकलेगी, और इस खासियत को निकालिए और इसको Business को बनाने में यूज कीजिए। जी हाँ, जैसे ही आपने अपनी यू एस पी ढूंढ ली, उसके बाद आपको करना है उसकी मार्केटिंग। जी हाँ, और आपको मैं आपको तीन तरीके बताता हूं मार्केटिंग में जिसमें बिना कॉस्ट के आप मार्केटिंग कर सकते हैं और आप अपने Business को बहुत अच्छे तरीके से लोगों तक पहुंचा सकते हैं। जिसमें सबसे पहला है वो है सोशल मीडिया। जी हाँ, आज YouTube के अंदर फ्री में चैनल बना सकते हैं, आप Facebook के ऊपर अपना आईडी बना सकते हैं, Instagram पर बना सकते हैं, छोटी वेबसाइट बना सकते हैं। ये सारा का सारा सोशल मीडिया का यूज आप अपने एक्सपर्टीज को लोगों को दिखाने में कीजिए। अक्सर कर मैंने लोगों को देखा है कि लोग बारिश चालू होती है वहां पर अपना फोन यूज करके लाइव कर देते हैं और ऐसी बहुत सारी अननेसेसरी एक्टिविटीज करते हैं जहां पर वो सोशल मीडिया का बहुत अच्छे से यूज करते हैं, लेकिन जब बिजनेस की बारी आती है तो सोशल मीडिया का यूज नहीं करते हैं। मुझे नहीं पता है क्या उनको ये प्रॉब्लम है, लेकिन सोशल मीडिया का यूज करके आप अपने बिजनेस को पूरी दुनिया में फैला सकते हैं। तो सही तरीके से सोशल मीडिया का यूज फ्री में आप अपने बिजनेस को एक्सपांशन करने के लिए कर सकते हैं। दूसरा है, आपको फ्रीमियम मॉडल डेवलप करना चाहिए। फ्रीमियम मॉडल का मतलब है पहले आप अपने कस्टमर्स को फ्री में कुछ चीजें दीजिए। मैं आपको फ्रेंड फॉर्मूला देता हूं, इस फ्रेंड फॉर्मूला का यूज करके आप अपने बिजनेस को फ्रीमियम मॉडल के अंदर बहुत अच्छे तरीके से आप मार्केटिंग कर सकते हैं। एफ मतलब फ्रेंड, are मतलब रिलेटिव, आई मतलब इंस्टीट्यूशनल फ्रेंड, ई मतलब एम्प्लॉइज, एन मतलब नेबर, डी मतलब डेडिकेटेड और एस मतलब स्ट्रेंजर। जी हाँ, आप इसका पूरा यूज कर सकते हैं। मैंने आपको बताया है, फ्रेंड्स को पहले आप अपने प्रोडक्ट के बारे में बताइए, उसके बाद में आपके रिलेटिव्स को बताइए, फिर आपके इस इंस्टीट्यूशनल फ्रेंड्स को बताइए कि जहां पर जिनके साथ आप पढ़े हैं, उसके बाद में आप बताइए आपके साथ जो काम कर चुके हैं, जो आपके संपर्क में ऐसे लोग जो नौकरी कर रहे हैं, उसके बाद में आप अपने अड़ोस पड़ोस को बताइए। फिर आप ऐसे लोगों को बात कीजिए जो लोग प्रोफेशनल्स हैं, जैसे लॉयर है, डॉक्टर हैं, और उसके बाद में आप जा सकते हैं स्ट्रेंजर के अंदर। तो इस तरीके से पूरा प्रीमियम मॉडल का यूज आप फ्रेंड्स को ध्यान में रख के कर सकते हैं। और अगर आप ये करते हैं तो मैं मानता हूं कि आपका बिजनेस बहुत आसानी से आपके लिए ग्रोथ का एक बहुत बड़ा साधन बनेगा। तीसरी चीज आप मार्केटिंग में यूज कर सकते हैं वो है कोलैबोरेटिव मार्केटिंग। जी हाँ, अगर मानिए कि आप किसी एक चीज में एक्सपर्ट है तो आप ऐसे बंदे को ढूंढ लीजिए जो किसी और चीज में एक्सपर्ट हो और आप दोनों मिलकर आप अपने इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा आप को फाउंडर ले सकते हैं और इसके अलावा अगर समझ में ना आए तो हम जैसे बहुत सारे एक्सपर्ट हैं जो मार्केट में आपके लिए अवेलेबल हैं और आपको सही तरीके से गाइड कर सकते हैं कि आपके बिजनेस को आप कैसे एग्जीक्यूट कीजिए, जिससे आपका बिजनेस बहुत अच्छे से ग्रो करेगा और आप आने वाले समय में एक कंपनी बना सकते हैं और आप भी अपने वो सारे सपने पूरे कर सकते हैं जिसका कभी ना कभी आपने ख्वाब ज़रूर देखा होगा। तो इस वीडियो को उन लोगों तक ज़रूर पहुंचाइए कि जो लोग चाहते हैं कि वो अपना खुद का बिजनेस करे और अपने सारे सपने पूरे करे, क्योंकि हो सकता है कि ये आपका एक शेयर आपके किसी भी दोस्त का या किसी भी मित्र का बहुत सारे सपने पूरे कर सकते हैं। लाइक कमेंट करके हमारा उत्साह जरूर बढ़ाइए और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए किसी भी माध्यम से आपको ये वीडियो मिला हो, क्योंकि ऐसे वीडियो हर हफ्ते हम आपको दो देते रहेंगे और आपकी ज़िंदगी के अंदर आपको ग्रोथ करने के लिए हम आगे बढ़ाते रहेंगे। Thank you so much, wish all the best, धन्यवाद।